चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरा चैनल U_Crypto में, क्रिप्टो की दुनिया, फ्री माइनिंग की दुनिया। सच में अभी नया ऐप आ गया है, अपग्रेड हो गया है, बहुत सुंदर ऐप है, बहुत पसंद आया, सच में बोल रहा हूँ, मुझे बहुत पसंद आया। आप सब लोग चेक कर लेना, नया ऐप है, सबको चेक करना ज़रूरी है। बहुत ही इंटरेस्टिंग ऐप है ये, आप बहुत जल्दी समझ जाओगे, बहुत आसानी से समझ जाओगे, इसमें कोई भी मुश्किल नहीं आएगी, कोई भी ट्रिकी प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। सच में हमें शुक्रगुजार रहना चाहिए core dao के लिए, जैसे वो प्रोग्रेस कर रहे हैं अपडेट्स के साथ। उन्होंने जो जो कहा था, जो जो कमिटमेंट किया था, उस कमिटमेंट पे वो खरे उतर ले। जिस जिस डेट को वो बोल रहे ये आने वाला है, MAINNET आने वाला है, सॉरी, जिस टेस्ट फेज आने वाला है, माइनिंग बंद वाले, उसी डेट को सब कुछ हो रहा है। तो चलिए, super, hats off core team, super super, really beautiful. तो चलिए आज का भी हमारा क्वेश्चन वही है कि इस टेस्ट फेज का हमें फ़ायदा होगा या नुकसान। नुकसान तो नहीं होगा, फ़ायदा होगा या नहीं होगा, या न्यूट्रल रहेगा, ये हमारा क्वेश्चन है। इस पे चर्चा चालू करते हैं। तो दोस्तों देखो हम, अब उससे पहले जो लोग पहली बार आए हैं चैनल पे, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको सभी अपडेट्स मिलती रहेंगी। ओके फ्रेंड्स, और चलो अगर आपको मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करना है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। तो अभी प्रेजेंट क्या है हमारा मेन जो है, ये ज़रूरी है या नहीं? तो ज़रूरी फ़िलहाल हैश पावर है, हमारी हैश पावर बढ़ रही है, फ़िलहाल हमारी हैश पावर बढ़ रही है। तो आप लोग भी आपकी हैश पावर अगर बढ़ा सकते हो तो बढ़ लो। एक अंदर से फीलिंग आती है ना, वो गट फीलिंग बोलते हैं, देखो ना, अंदर से एक अंदर फीलिंग आ रही है कि इस हैश पावर का फ्यूचर में कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर होने वाला है, जरूर। अगर वो हमारा हैश पावर बढ़ा रहे हैं तो उनका कुछ ना कुछ तो होगा। MAINNET LAUNCH होने के बाद भी टेस्ट फेज की जो प्रोसेस है उसमें भी कुछ तो है, इसलिए मुझे हैश पावर पे बहुत भरोसा है। तो आप लोग भी हैश पावर बढ़ाते रहना। देखिए तो ठीक है, अभी ये तीन पावर है, आप देख रहे हैं, इनमें कैसे पार्टिसिपेट करना है ये मैंने आपको बता दिया था। आप सब लोग उसमें पार्टिसिपेट कर लो। एक क्लेम बटन है, देखो इस क्लेम पे क्लिक करते ही यहाँ पर ज़ीरो राउंड्स मैंने क्लेम कर चुका है। तो यहाँ पर दिन में पच्चीस मिलते हैं, पच्चीस मिलने के बाद ये बंद हो जाता है। जैसे वन फिफ्टी ब्लॉक्स के बाद बंद हो जाती थी माइनिंग, वैसे एयर ड्रॉप मिलना बंद हो जाता है पच्चीस के बाद। तो दिन में एक बार आके सिर्फ क्लेम करना है, हमें यहाँ पर कुछ करना नहीं है, आपकी पावर बढ़ जाएगी। और थोड़ा समझ लो इसमें पावर कैलकुलेशन क्या है, एयर ड्रॉप को क्या कहना है क्या नहीं, इसमें जो बताया है। यहाँ पर रूल्स पे अगर आप जाते हो, ये रूल्स है, रूल्स सेक्शन में आप जाओगे तो सभी रूल्स लिखे हैं, थोड़ा बहुत पढ़ लो, इंपॉर्टेंट है रूल्स तो। और आपकी रोज़ के रोज़ देख लेना चेकिंग कितना हो गया है कितना नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपने कितना जमा किया है, टी सी ए कॉइन्स कितना आपके पास, टी सी बी कॉइन कितना है, टी सी सी कॉइन कितना है। तब ये सब चीज़ करना क्यों है, वो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि इसका फ़ायदा है या नहीं। अभी एयर ड्रॉप कंपलसरी है कहना, करना नेसेसरी है, देखिए ये सब चीज़ तो नेसेसरी है, लेकिन हैश पावर बढ़ रहा है तो ये नेसेसरी है। और इन्होंने हमें ये जो प्रैक्टिस के लिए दिया है तो इसका सीधा सीधा मतलब ये होता है कि इसका कोई ना कोई रिलेशन आगे जाके MAINNET में होने वाला है। सपोज ऐसे पकड़ लो, आप एक एज्यूम कर लो 27 दिसंबर 26 दिसंबर के बाद MAINNET LAUNCH हो जाता है, और हमने जो अभी हैश पावर है उसकी वजह से हमें अगर core कॉइन्स मिलते हैं, अभी जो टेस्ट फेज में हम लोग काम कर रहे हैं, यही टेस्ट फेज अगर रियल प्रोजेक्ट्स टेस्ट प्रोजेक्ट्स में हम काम कर रहे हैं, यही रियल प्रोजेक्ट्स हो जाते हैं फ्यूचर में। अभी जो काम किया उस वो तो कुछ मिलेगा नहीं, लेकिन इसी की प्रैक्टिस हमें है तो 27 तारीख से अगर ये प्रोजेक्ट्स रियल हो जाते तो उसमें मिलने वाले कॉइन्स हमें core कॉइन्स और मिलेंगे। ऐसे हमें लग रहा था ना कि हमारे core कॉइन्स मिलना बंद हो गया। अभी जो लोग नए ज्वाइन हुए, 5 है 10 है, शायद आप लोगों को कॉइन्स और मिल जाए, हो सकता है आप लोगों को कॉइन्स और मिल जाए, है ना। तो बस ये प्रैक्टिस करते रहना। और आप लोग अभी फ़िलहाल जो सोच रहे हो MAINNET कब आएगा कब नहीं आएगा, ये सोचना फ़िलहाल बंद कर दो। MAINNET को आना है वो आएगा ही, रुक नहीं सकता। तो अभी 7 दिन की हमको हमें जो प्रैक्टिस करने को है ट्रैक्स उसे प्रैक्टिस करते हैं, उसके बाद MAINNET के सभी क्वेश्चंस अपने आप सॉल्व हो जाएंगे। हम बस धैर्य रखेंगे, पेशेंस रहेंगे, इसके साथ फेमिलियराइज हो जाएंगे, इसके साथ फेमिलियर हो जाएंगे ये क्या है क्या नहीं, ये कंसेप्ट क्या है, ये कंसेप्ट समझने की कोशिश करेंगे। ये कंसेप्ट समझ लेंगे ना एक बार हम, क्योंकि ये कंसेप्ट समझ लिए और ये कंसेप्ट समझने में हमने गलती कर ली तो हमें आगे जाके अफसोस करने पड़ेगा, तो वो अफसोस नहीं होगा। ठीक है दोस्तों। और अभी जो लोग ऐप में पहली बार ज्वाइन हुए, बहुत रिसेंटली ज्वाइन हुए, जिनकी पावर अभी जैसे हमारी पावर है, बहुत लोगों की पावर है इतनी 1.5 मिलियन है, लेकिन जो लोग नए ज्वाइन हुए हैं उनकी पावर 100 के होगी। ठीक है, तो आपकी पावर एक 30 से बढ़ सकती है। ये देखो मैंने आपके सामने गिफ्ट कार्ड रख दिए, ये गिफ्ट कार्ड्स है ये सब। तो आपको क्या करना है, आपके गिफ्ट कार्ड पे जाना है, क्लिक कर देना है, वहाँ पर यूज़ बेनिफिट होगा तो बेनिफिट्स पे क्लिक करना है और ये कोड दिए हैं मैंने, तो इसमें से एक कोड यूज़ कर लो। अगर कोई एक बंदा एक कोड यूज़ कर रहा है तो दूसरा कोड दूसरे को यूज़ नहीं होगा, तो जल्दी से जल्दी एक कोड यूज़ कर लो, आपकी पावर 100 से 130 कर लेना। ठीक है दोस्तों, तो यहीं पर वीडियो ख़त्म करता हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना। और आपको अगर मेरा टेलीग्राम ग्रुप, टेलीग्राम चैनल और Whatsapp ग्रुप ज्वाइन करना है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो वीडियो यहीं पे ख़त्म करता हूँ, बने रहिए, जो भी अपडेट आएगा जो आएगा वो अगले वीडियो में लेकर आऊँगा। Bye bye friends.